फ्रेंड्स, रात के बज चुके हैं 3 और हम लोग भोपाल से bageshwar dham के लिए निकल चुके हैं बाय रोड अपने कार से।
हम लोग जा रहे हैं bageshwar dham में, तो आप लोग बने रहिए। अभी हम लोग रास्ते में ही हैं और हम लोग जा रहे हैं कार से। ये हमारा कार है, इसमें हमारा पूरा सामान वगैरह है। ये हमारे भैया है, पंचू भैया, और ये मेरे पति देव जी जा रहे हैं, और ये मेरे बेटे हैं। तो हम चारों ही जा रहे हैं, तो आप लोग बने रहिए और देखते रहिए। और हम लोग बाय रोड जा रहे हैं अपने कार से। तो फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच गए हैं छतरपुर, यानी bageshwar dham के जो सिटी होता है छतरपुर, वहाँ पे पहुंच गए हैं। ये रॉयल होटल रेस्टोरेंट है, यहाँ पे हम लोग पूछताछ कर रहे हैं यहाँ पे कैसा क्या रेट है, तो उस हिसाब से अपन होटल लेके और आगे भी और होटल देखेंगे। देख के यहाँ से हम लोग फ्रेश होके नहा धो के फिर bageshwar dham पहुँचेंगे।
तो भक्तों, आप लोगों को 1008 bageshwar dham सिद्ध पीठ में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच चुके हैं bageshwar dham में और यहाँ पे आप लोग देख सकती हो हमारे पूज्य गुरुजी dhirendra shastri जी की कितने बढ़िया बढ़िया पेंटिंग और कितने सुंदर सुंदर तस्वीर है। और यही से आप लोग छोटे बड़े तस्वीर भी अपने घर के लिए ले जा सकते हो और अपने अर्जी बांधने के लिए यहाँ पे से लाल कपड़े और नारियल भी ले सकते हो। bageshwar balaji के दर्शन करने के लिए मैं अपने सिर पे सबसे पहले तिलक लगा रही हूँ। जो आप लोग सामने बड़ा सा बिल्डिंग देख रहे हो, ये bageshwar dham के मुख्य कार्यालय है और इनके ही राइट साइड में ये जो बिल्डिंग आप लोग देख रहे हो, ये हमारे पूज्य गुरुजी dhirendra shastri जी का दरबार लगा है। तो यहीं पे हम लोग अभी चलेंगे। जिगजैग लाइन से चल के हम लोग जा रहे हैं balaji महाराज के दर्शन करने के लिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लाखों की तादाद में यहाँ पे अर्जी वाले नारियल बंधी हुई है। ये सामने है sanyasi baba की समाधि और ये bageshwar dham के pretraj sarkar के प्राचीन वृक्ष हैं। ये आप लोग दर्शन कर रहे हो हमारे कलयुग के राजा balaji महाराज के। और यहाँ पे मैं अपनी अर्जी वाली नारियल बांध रही हूँ। bageshwar dham का सुबह से चलने वाला निःशुल्क अन्नपूर्णा रसोई। ये जो सामने आप लोग बिल्डिंग देख रहे हो, ये है bageshwar dham गुरुजी का जो दरबार लगाते वो जगह है। तो अभी हम लोग यहाँ पे जाएंगे और गुरुजी के दर्शन करेंगे।
अपने गुरु बाप से पूछ, मार पाएगा तू? सेनापति तना दिया गरम चमीटा तो छुआ न कटा
कोशिश करते हैं नहीं करे, लेकिन फिर भी हमसे कराता है।
नहीं होगा, खड़े हो जाओ।
और ये है श्री सिद्धपीठ श्री बागेश्वर धाम तीर्थ। श्री राम जय bageshwar dham. हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते सभी को, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल AnuTama Vlogs की एक और नई वीडियो में। तो आज हम लोग जा रहे हैं भोपाल से bageshwar dham और ये bageshwar dham भोपाल से पूरा जाने में 400 किलोमीटर पड़ेंगे। तो 400 किलोमीटर हम लोग बाय रोड जा रहे हैं अपने कार से। तो आप लोग बने रहिएगा पूरे वीडियो में, आप लोगों को bageshwar dham या और balaji की दर्शन करवाऊंगी और अच्छे से वहाँ की घुमाऊंगी। तो आप लोग चलिए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल AnuTama Vlogs के एक और नए वीडियो में। तो सबसे पहले आप सभी को गुड मॉर्निंग। अभी सुबह का 6 बज रहा है और हम लोग खड़े हैं ये मध्य प्रदेश की सागर ज़िला में। तो हम लोग जा रहे हैं कहाँ पे, तो आप लोग सोच रहे हैं इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रहे हैं। हम लोग रात को 3 बजे घर से निकाले थे, तब रात थे, अंधेरा थे, इसलिए मैंने वीडियो नहीं करा था। तो हम लोग जा रहे हैं bageshwar dham में, तो आप लोग बने रहिए। अभी हम लोग रास्ते में ही है और हम लोग जा रहे हैं कार से। ये हमारा कार है, इसमें हमारा पूरा सामान वगैरह है और ये हमारे कार में सारे सामान है। और मेरे कान्हा जी भी है, दोनों अभी सो रहे हैं अंदर बिस्तर में। तो हम लोग सब जा रहे हैं, पहुंच के आप लोगों को बताती हूँ और पूरा दिन बने रहे ना, मैं आप लोगों को bageshwar dham की वीडियो शेयर करती हूँ। तो चलिए। तो फ्रेंड्स देखिए आप लोग हम लोग कौन कौन जा रहे हैं। मैं जा रही, ये हमारे भैया है पंचू भैया, और ये मेरे पतिदेव जी जा रहे हैं, और ये मेरे बेटे हैं। तो हम चारों ही जा रहे हैं, तो आप लोग बने रहिए और देखते रहिए। और हम लोग बाई रोड जा रहे हैं अपने कार से। तो फ्रेंड्स हम लोग पहुंच गए हैं छतरपुर, यानी bageshwar dham के जो सिटी होता है छतरपुर, वहाँ पे पहुंच गए। और ये पीछे देखिए, ये पीछे हम लोग होटल के सामने खड़े हैं। ये हम लोग होटल के सामने खड़े हैं। ये रॉयल होटल रेस्टोरेंट है। यहाँ पे हम लोग पूछताछ कर रहे हैं यहाँ पे कैसा क्या रेट है, तो उस हिसाब से अपन होटल लेके और आगे भी और होटल देखेंगे। देख के यहाँ से हम लोग फ्रेश होके नहा धो के फिर bageshwar dham पहुँचेंगे। तो आप लोग बने रहिए और देखिए। और अभी हम लोग होटल लेके फ्रेश होके फिर आप लोगों के सामने आ रहे हैं, ठीक है।
हम लोग छतरपुर पहुंच गए और छतरपुर से हम लोग अभी जा रहे हैं bageshwar dham, जो कि 50 किलोमीटर के सफ़र है और भोपाल से छतरपुर के पूरा सफ़र है 350 किलोमीटर, तो टोटल 400 किलोमीटर हो रहा है। तो हम लोग अभी जल्दी जल्दी पहुंचते हैं और आप लोगों को दर्शन करवाते हैं bageshwar dham के।
फ्रेंड्स देखिए हम लोग bageshwar dham पहुंच गए और bageshwar dham हाई रोड से हम लोग अभी यहाँ पे पहुंच रहे हैं। और सामने आप लोग जो बोर्ड दिख रहा है यहाँ पे लिखा है श्री श्री 1008 श्री श्री 1008 श्री bageshwar dham सिद्धपीठ आश्रम। तो यहीं से शुरू होता है bageshwar dham. यहीं से आप लोगों को 5 किलोमीटर अंदर चलना पड़ेगा, जाके आप लोगों को bageshwar dham मिल जाएंगे।
तो फ्रेंड्स आप लोगों को पता है हम लोग bageshwar dham आए हैं। तो bageshwar dham से 2 किलोमीटर पहले हम लोगों ने रूम लिया है। तो इस रूम में हम लोग अभी देख लीजिए, ये वाला रूम हमने लिया है। तो अभी हम लोग फ्रेश होके नहा धो के सब लोग जा रहे हैं bageshwar dham में। आप लोगों को धाम के दर्शन करवाती हूँ, तो बने रहना आप लोग। तो फ्रेंड्स देखिए हम लोग ये वाली होटल में आए हैं। अभी bageshwar dham से जो 2 किलोमीटर पहले ही पड़ता है ये वाला होटल है। ये बहुत बड़ी एरिया में बना हुआ है। और ये सामने का ये रास्ता गया है, ये रास्ता से सीधा आगे जाके bageshwar dham है। और ये होटल भी बहुत बड़ी जगह में बनी हुई है। यहाँ पे पार्किंग की पूरी सुविधा है। और ये पीछे होटल है। और ये ऊपर जो आपको रूम दिख रहा है ये ऊपर हमारा रूम है। और ये पूरा एरिया होटल का है। तो अभी हम लोग नीचे आए हैं। हमारा जो होटल का फॉर्मेलिटी कार्ड वगैरह दिखाना, आधार कार्ड वगैरह भी दिखाना, वो कर रहे हैं, एंट्री करवा रहे हैं। और फिर हम लोग अभी कार में बैठेंगे और bageshwar dham पहुंच रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जाने के लिए मैं बहुत ज़्यादा पागल हो रही। तो आप लोग बने रहिए और धाम की वीडियो ज़रूर देखते रहिए।
तो bageshwar dham पहुंचने के पहले हम लोग यहाँ पे होटल ले लिए थे, क्योंकि हमें फ्रेश भी होना था, नहाना धोना था। तो हम लोग नहा के फ्रेश होके यहाँ से फिर जा रहे हैं bageshwar dham में। और आप लोग देखिए जो bageshwar dham है ये गांव में है। इस गांव का नाम है गरा गांव। और ये गरा गांव बहुत ही सुंदर है। आसपास में पहाड़ भी है और दोनों साइड हरियाली खेती भी है और बीच में से रोड गया है। और यहाँ से सीधा 5 किलोमीटर अंदर जाके आप लोगों को bageshwar dham यानी balaji की मंदिर मिलेंगे। तो चलिए आप लोगों को लेके चलती हूँ और दर्शन करवाती हूँ। देखिए हम लोग bageshwar dham की पार्किंग में पहुंच गए। यहाँ पे हम लोग हमारे कार रख के हम लोग चलेंगे bageshwar dham के अंदर। और यहाँ से आप लोगों को मैं सबको बोलती हूँ जय श्री राम, जय sita ram. तो हम लोग यहाँ से अंदर प्रवेश करेंगे और यहाँ के एक एक चीज़ों को मैं अच्छे से आप लोगों को दिखाऊंगी। और अभी चलते हैं पूजा स्थल में और पूजा की सामग्री भी ले लेते हैं।
मंदिर में चलते हुए आप लोगों को ये रोड के दोनों साइड में बहुत ही अच्छे दुकान देखने को मिलेंगे। तो आप लोग यहाँ से बहुत सारा पूजा की सामग्री और यहाँ पे जो bageshwar dham की dhirendra shastri जी हमारी गुरुजी है उनकी बहुत सुंदर सुंदर तस्वीर और हैंड पेंटिंग भी मिलेंगे आप लोगों को। छोटे बड़े हर तरफ की यहाँ पे पेंटिंग या तस्वीर मिलेंगे, तो आप लोग अपने घर के लिए ले जा सकते हो और किसी को दे भी सकते हो। तो चलिए आप लोग बने रहिए, आप लोगों को दिखाती हूँ। लोगों को तो पता है bageshwar dham में अर्जी लगाना पड़ता है, तो अगर आप लोग घर पे ही अर्जी लगा चुके हो, लाल कपड़े में नारियल रखे, तो आप लोग घर के जो अर्जी लगा हुआ नारियल यहाँ पे लेके आ सकते हो मंदिर पे। और अगर लेके नहीं आए हो तो आप लोग यहाँ से लाल कपड़े और नारियल समेत अर्जी लगाने के लिए ले सकते हो। तो मैं तो लेके आई थी घर से ही। और यहाँ पे देखिए मेरे भैया और हस्बैंड और मेरे बेटे यहाँ से अर्जी लगाने के लिए नारियल और लाल कपड़े ले रहे। तो चलिए आप लोगों को लेके चलती हूँ और यहीं पे पूजा करती हूँ और हम लोग अर्जी लगाते हैं। यहाँ पे देखिए मंदिर प्रांगण कितना बड़ा सा एरिया में बना हुआ है। और ये सामने आप लोग जो देख रहे हो ये जो कार्यालय है, यहाँ पे कोई भी आप लोगों को जानकारी चाहिए, पूछना है तो आप लोग यहाँ के जाके पूछ सकते हो। और यहीं से ही आप लोगों को भभूति और महाप्रसाद भी मिल जाएंगे। और सामने जो आप लोगों को ये बड़ा सा एक बिल्डिंग दिख रहा है, ये है dhirendra shastri जी यहाँ पे दरबार लगाते हैं। यहाँ पे देखिए मंदिर प्रांगण में प्रवेश करने के पहले हम लोग सबसे पहले यहाँ पे टीका लगवा रहे हैं, क्योंकि यहाँ के छोटे छोटे जो बच्चे हैं यहाँ पे टीका लगवा दे रहे हैं। तो हम भी अंदर जाएंगे, balaji के दर्शन करेंगे, तो इसलिए टीका लगवा रहे हैं। और यहाँ पे आप लोग जो सामने एक बिल्डिंग देख रहे हो क्रमांक 1 वाला, यहाँ ये है bageshwar dham का मुख्य कार्यालय है। तो यहाँ पे जाके आप लोग भभूति ले सकते हो, महाप्रसाद भी ले सकते हो और कोई भी जानकारी आप लोगों को चाहिए तो यहाँ पे आप लोग जाके पूछ सकते हो। कार्यालय के लेफ्ट साइड में परिक्रमा मार्ग है और राइट साइड में balaji की मंदिर है। तो उसी balaji के मंदिर में जाने के लिए आप लोगों को जिगजैग में खड़े होना पड़ेगा। जो लाइन लगते हैं तो हम लोग लाइन में खड़े होते, तो आप लोग देखते रहिए।
कुछ दूर चलने के बाद ही कार्यालय नंबर 2 आ गए हैं और इसके पास में ही लाइन लगाना पड़ता है जिगजैग लाइन में, जहाँ से आप लोगों को balaji मंदिर में पहुँचना पड़ेंगे। तो हम लोग भी यहाँ पे काफ़ी देर से खड़े हुए हैं लाइन में लग के, क्योंकि यहाँ पे जो आज मंगलवार है और करीब मंगलवार और शनिवार यहाँ पे 2-3 लाख जनता आते हैं, श्रद्धालु आते हैं यहाँ पे दर्शन करने के लिए, तो इसलिए काफ़ी टाइम लगते हैं। और आज गर्मी भी बहुत है, लेकिन हम लोगों को दर्शन तो करना है, इसलिए हम लोग लाइन में खड़े हुए। तो आप लोग भी देखिए। जिगजैग लाइन है, ये भीड़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए और भीड़ को बांटने के लिए बना होता है। करीब 15 से 20 राउंड गोल गोल घूम के आप लोगों को मंदिर के प्रांगण की जो सीढ़ी है वहाँ पे पहुँचना पड़ेंगे। तो चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ। मंदिर के साइड में यहाँ ऊपर आप लोग देख सकते हो कितने ज़्यादा यहाँ पे नारियल अर्जी लगाने के बांधी हुई है। हम लोग तो नीचे है, लेकिन ये ऊपर balaji के मंदिर है, तो balaji के मंदिर के सामने ही नारियल बांधने होते हैं। तो हम लोग भी अभी ऊपर पहुँचेंगे यहाँ और यहाँ पे दर्शन करके हम भी अपने अर्जी के नारियल बांध देंगे। तो आप लोग देखती रहिए। देर काफ़ी घंटा हम लोग जिगजैग लाइन में खड़े होके फिर हम लोग एट लास्ट पहुंच चुके हैं मंदिर की प्रांगण की सीढ़ी में। और यहाँ से भी ऊपर जाके आप लोगों को लाइन लगानी पड़ेंगे balaji के दर्शन करने और pretraj sarkar के दर्शन करने। और यहाँ पे आप लोगों को समाधि वाले बाबा के भी दर्शन करने को मिलेंगे। तो चलिए आप लोगों को balaji के दर्शन करवाती हूँ। ये जो आप लोग सामने देख रहे हो ये sanyasi baba की समाधि है। और ये है pretraj sarkar के प्राचीन वो वृक्ष है जिनको pretraj sarkar की रूप में पूजा करा जाता है। तो आप लोग pretraj sarkar के दर्शन कीजिए और देखिए। और आप लोग दर्शन कीजिए श्री श्री balaji सरकार की और श्री balaji धाम की। तो देखिए हम लोग balaji के अच्छे से दर्शन कर लिए हैं और पूजा भी कर लिए। और यहाँ पे नारियल बांधने की जगह है जहाँ पे अर्जी लगाना पड़ता है। तो अर्जी लगा के मैं यहाँ पे नारियल बांध रही और नारियल बांधते हुए आप लोग भी यहाँ पे अच्छे से बोलिए और इस मंत्र का जाप भी करिए, ओम बागेश्वराय नमो, ओम बागेश्वराय नमो, ओम बागेश्वराय नमो और ओम sanyasi devay namah. इसी को 3 बार बोलते जाइए और अपनी मनोवांछा भगवान को बोलते जाइए, वो आपको सारे दुख हर लेंगे और आपको हर चीज़ों से मुक्ति दिला देंगे और आपको अलग से यहाँ पे एक अनुभूति होगी जो हम बता नहीं सकते, क्योंकि हमारे साथ भी यहाँ पे हुए थे। तो चलिए आप लोग और देखिए आगे और वीडियो। देखिए यहाँ पे अर्जी लगा दिए और आप लोगों को मैंने अच्छे से balaji के दर्शन भी करवा दिए हूँ। तो आप लोगों को अगर balaji के दर्शन करके अच्छा लगा तो मेरी इस वीडियो को एक लाइक का बटन ज़रूर दबा देना और कमेंट सेक्शन में जय श्री राम, जय सीताराम, ओम बागेश्वराय नमो, bageshwar dham की जय ज़रूर लिखिएगा। और आगे चलती रहिए, मैं आप लोग को लेके चलती हूँ जहाँ पे हमारे गुरुजी दरबार लगाते उसी स्थान पे, और हम लोग दरबार के स्थान पे जाते हैं और गुरुजी की दर्शन करते हैं।
सब दरबार में आओ, जितने भी प्रेत रोगी यहाँ पर बैठे हुए हैं, सबके कुल के देवताओं का बल बढ़ाकर उन्हें चमीटा की मार लगवाई जाए।
जहाँ पे आज मंगलवार का दरबार लग रहा है वही जगह पे आप लोगों को लेके चलती हूँ, तो आप लोग भी वीडियो बने रहिएगा। सामने जो आप लोग ये जगह देख रहे हो ये है अन्नपूर्णा भंडार है bageshwar dham के। तो यहाँ पे सुबह से रात तक प्रसाद के लिए भोग बनते हैं, तो आप लोग आके यहाँ पे कभी भी सुबह से रात तक आके कभी भी आप लोग प्रसाद पा सकते हो।
और उन्हें प्रभाव किया जाए और तमाचा मारे जाए।
हम लोग दोपहर के प्रसाद यहीं पे ही पाया था और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बनाया था, तो आप लोग भी आके ज़रूर प्रसाद लीजिएगा।
जितना परेशान और जितनी बेइज्जती इन प्रेतों ने प्रेत रोगियों की की है, मार मार करके उनकी भी दुर्दशा की जावे।
और सामने जो ये बिल्डिंग देख रहे हो यहाँ पे गुरुजी अपने दरबार लगा चुके हैं, दरबार चल रहे हैं। तो हम लोग अभी प्रसाद पाके वहाँ पे जा रहे हैं दरबार के दर्शन करने और गुरुजी के दर्शन करने। जो आप लोग सामने ये जगह देख रहे हो ये दरबार के बाहर साइड है। आप लोग टीवी में और मोबाइल में देख सकते हो। यहाँ पे गुरुजी सुबह सुबह आते हैं, अपने भक्तों को दर्शन भी देते हैं और यहाँ पे से भभूति भी बांटते हैं और यहाँ पे दरबार भी लगाते हैं। लेकिन अभी काफ़ी दोपहर हो गया तो इसलिए धूप भी और गर्मी भी बहुत है, इसलिए अंदर गुरुजी दरबार लगा रहे हैं और हम लोग भी यहाँ से दरबार के अंदर चलते दरबार और गुरुजी के दर्शन करने के लिए जाते हैं। ये जो आप लोग बाहर इतने सारे जनता, हजारों लाखों जनता बाहर देख रहे हो, ये इसलिए है जो दरबार लगाते गुरुजी, ये दरबार के जो हॉल है ये अंदर से पूरा भर चुका है और इतना जनता है जो सुबह से आए हुए हैं और यहाँ पे पैर हॉल के अंदर पैर रखने की जगह तक नहीं है, तो वहाँ पे जगह नहीं, इसलिए ये लोग बाहर ही बैठे हैं। तो हम लोग भी कोशिश करते हैं कैसे भी करके अंदर जा सकते हैं कि नहीं और कैसे भी करके गुरुजी की थोड़ा सा दर्शन करने को मिल जाते हैं कि नहीं, तो आप लोग भी देखिए। इतने जनता है तो अंदर जाके एकदम सामने से गुरुजी के दर्शन करना तो बहुत ही मुश्किल है। तो हम लोग यहाँ पे देखिए जो हॉल के बाहर साइड में बड़े बड़े खिड़कियाँ है, यहाँ पे हम लोग धक्का मुक्की करके कैसे भी करके बहुत ही मुश्किल से गुरुजी की थोड़ी सी दर्शन हमने कर ली है। इसमें ही हमारा जीवन सार्थक हो गया, क्योंकि बहुत ही इच्छा थे bageshwar dham आके गुरुजी को आमने सामने देखने के लिए। और बाहर इतने जनता इसलिए बैठी हुई है क्योंकि कब इन लोगों को भी अर्जी शिकार हो जाए, गुरुजी इनको अंदर बुला ले तो इनके भी अपना मनोकामना पूर्ण हो जाए, तो इसी चक्कर में ये लोग यहाँ पे बैठे हैं। तो चलिए आप लोगों को और दिखाते हैं।
कहते नहीं करे लेकिन फिर भी हमसे कराता है।
नहीं होगा, खड़े हो जाओ। पालन करना है, भजन ज्यादा करना है। जितना ज्यादा नाम जप करोगे उतने ही सुरक्षित रहोगे। फिर हम तुमको 11 पेशी के बाद में कवच दे देंगे, दोनों की शादी निर्विघ्न होगी। तांत्रिकों को दिखाएगा। चलो खड़े हो जाओ, मुट्ठी बांधो दोनों, उत्तर मुंह करो।
तो सामने आप लोगों को ये गेट दिख रहा है, यहाँ से नॉर्मल लोगों का जाना तो मना है, उन लोगों के लिए वही जिगजैग लाइन वाले में खड़े होकर अंदर प्रवेश करना पड़ेंगे। लेकिन यहीं से प्रवेश करते हमारी जो श्रद्धेय गुरुजी dhirendra shastri जी रोज़ सुबह प्रातःकाल में 4 बजे यहाँ पे उठ के आते हैं और यहाँ पे जो balaji के मंदिर में जाते हैं और पूजा करते हैं। तो देखिए ये जगह कितना पावन और कितना सुंदर लगते हैं। तो आप लोगों को मैंने अच्छे से balaji के दर्शन करवा दी हूँ, pretraj sarkar के भी दर्शन करवाई हूँ और जहाँ पे गुरुजी हमारे दरबार लगाते वहीं पे भी मैंने आप लोगों को दर्शन करवा दिया। तो वो जगह भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया। तो अब आप लोगों को लेके चलती हूँ जहाँ पे परिक्रमा करना पड़ता है। यानी bageshwar dham आने के बाद 21 परिक्रमा करना बहुत ज़रूरी होता है। तो वही परिक्रमा मार्ग में आप लोगों को टाइम लॉस के द्वारा आप लोगों को दिखाती हूँ। तो bageshwar dham balaji के दर्शन करके हम लोग आ गए हमारे वापस से होटल में। इसी होटल में हम लोग ठहरे थे जो थे मेन रोड से थोड़ा सा अंदर आके राइट साइड में है। और ये होटल बहुत ही अच्छे जगह में बने हैं, बहुत ही अच्छी सुविधा है यहाँ पे। यहाँ पे रहने की व्यवस्था है और खाना खाने की भी व्यवस्था है। आप लोगों को अलग से कहीं और जाना नहीं पड़ेंगे और यहाँ पे सारी व्यवस्था बहुत ही अच्छे है, इसलिए हम लोग इसी जगह में ठहरे थे। तो होटल ही काफ़ी अच्छी जगह में बने हुए है और यहाँ पे AC non AC दोनों रूम ही आप लोगों को मिल जाएंगे। हम लोग यहाँ पे एसी रूम लिए थे तो और आप लोगों को खाना खाने के लिए कोई और जाना नहीं पड़ेंगे। यहाँ पे नीचे रेस्टोरेंट बने हुए हैं और बहुत ही अच्छा यहाँ पे खाना बनते हैं। तो आप लोग चलिए देखते रहिए। और आप लोग बताना आप लोगों को पूरा ये bageshwar dham के दर्शन करके, हमारे balaji के दर्शन करके आप लोगों को कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जय श्री राम jai bageshwar dham जरूर लिखिएगा। और ऐसे वीडियो पाने के लिए आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम, jai bageshwar dham.